हेलो वीवर्स, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल Medico Help में, जहां आप पाते हैं मेडिकल तथा मेडिसिन से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी। आज हम बात करेंगे डेंटिस्ट्री यानी दंत चिकित्सा में यूज़ होने वाले तीन कॉमन एंड यूज़फुल Antibiotics के बारे में, जिनमें हम जानेंगे इन Antibiotics के यूजेस को, साइड इफ़ेक्ट्स को व इनकी डोज को व और भी अदर इम्पोर्टेंट जानकारी इन Common Antibiotics से रिलेटेड। तो आप बने रहिए वीडियो में एंड तक पूरी जानकारी के लिए। और अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो मेडिकल तथा मेडिसिन से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो शुरू करते हैं। इन Antibiotics में शामिल है मेट्रोनिडाजोल, जो कि फ्लैजिल ब्रांड नेम से काफ़ी पॉपुलर एंटीबायोटिक है। इसके अलावा सेकंड एंटीबायोटिक है एमोक्सिसिलिन, जो कि मॉक्स ब्रांड नेम से आता है। एंड थर्ड एंटीबायोटिक है एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवनेट, जो कि ऑगमेंटिन ब्रांड नेम से आता है। ये एंटीबायोटिक अलग-अलग तरह से डेंटिस्ट्री में यूज़ किए जाते हैं, इसलिए इनका यूज़ ओनली डॉक्टर या डेंटिस्ट के कंसल्ट पर ही किया जाना चाहिए, जो कि यूज़फुल हो सकते हैं। एंड विदाउट डॉक्टर की परमिशन से Antibiotics का यूज़ हार्मफुल हो सकता है। अब जानते हैं वन बाय वन इनके यूजेस को। तो मेट्रोनिडाजोल, मेट्रोनिडाजोल नाइट्रोइमिडाजोल क्लास की एंटीबायोटिक है, जो कि हाईली इफ़ेक्टिव होती है एनारोबिक बैक्टीरिया के अगेंस्ट एंड कुछ पैरासाइट के अगेंस्ट भी इसका अच्छा इफेक्ट रहता है। एनारोबिक बैक्टीरिया लो ऑक्सीजन वाले एनवायरनमेंट्स में ग्रोथ करते हैं, तो मेट्रोनिडाजोल इनके डीएनए को डिस्टर्ब करके इनको किल करता है एंड इन्फेक्शन को लो करने में हेल्प करता है। मेट्रोनिडाजोल का यूज़ सीवर गम इन्फेक्शन, जिसमें गम एंड जॉ बोन तक डैमेज हो जाती है। ये कुछ इमेजेस आपके स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे होंगे, जिसमें गम इन्फेक्शन शामिल है, गम ब्लीडिंग, स्वेलिंग इस दौरान देखी जा सकती है। अगला है टूथ अब्सेस, इसको दांत का फोड़ा भी कहा जाता है, जो कि दांत के आसपास होता है और ये भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण होता है, तो इस दौरान भी मेट्रोनिडाजोल यूज़ की जा सकती है।
इस दौरान pain, bad breath and fever हो सकता है। मेट्रोनिडाजोल का अगला यूज़ है ए एन यू जी यानी एक्यूट नेक्रोटिजिंग अल्सरेटिव जिंजिवाइटिस। ये काफ़ी पेनफुल इन्फेक्शन होता है जिसमें पेन, ब्लीडिंग और बदबूदार सांस शामिल है। तो इन कंडीशन में मेट्रोनिडाजोल टैबलेट का यूज़ किया जा सकता है। वहीं मेट्रोनिडाजोल टैबलेट देने के बाद नोजिया, एब्डोमिनल अपसेट जैसे साइड इफ़ेक्ट देखे जा सकते हैं। इसकी डोज की बात करें तो दिन में दो से तीन टैबलेट मेट्रोनिडाजोल की ली जा सकती हैं। सेकेंड एंटीबायोटिक है एमोक्सिसिलिन, जो कि पेनिसिलिन क्लास की एंटीबायोटिक है। ये डेंटिस्ट्री में सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाने वाला एंटीबायोटिक है। ये antibiotic wide range of bacteria को कवर करता है, यानी इनके अगेंस्ट ये वर्क करता है। एमोक्सिसिलिन का यूज़ पेरियोडेंटल इन्फेक्शन जो कि गम एंड जो बोन को इफ़ेक्ट करता है, इसमें किया जाता है। इसमें बैड ब्रीथ, दांतों में दर्द, स्वेलिंग एंड ब्लीडिंग देखी जा सकती है। इसके अलावा एमोक्सिसिलिन का यूज पोस्ट सर्जिकल इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने यानी डेंटल सर्जरी के बाद इन्फेक्शन को रोकने के लिए भी इसका यूज़ किया जा सकता है। एमोक्सिसिलिन की डोज दिन में एक से दो टैबलेट या कैप्सूल हो सकती हैं। इसके अलावा एमोक्सिसिलिन को यूज़ करने के बाद डायरिया व नोजिया जैसे कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखे जा सकते हैं। तीसरा और आखिरी यूज़फुल एंटीबायोटिक है एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवनेट। ये दो अलग-अलग मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है जिसमें पोटेशियम क्लेवनेट से बैक्टीरिया रेजिस्टेंस पर हेल्प मिलती है। एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवनेट का use resistant dental infection, severe periodontal infection व पोस्ट सर्जिकल इन्फेक्शन में किया जाता है। एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवनेट को यूज़ करने पर एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट, डायरिया, नोजिया ये कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखे जा सकते हैं। इसके अलावा एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवनेट की डोज की बात करें तो इसको दिन में दो से तीन बार लिया जा सकता है। इस दौरान डॉक्टर का निर्देशों का पालन भी करना ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी डेंटिस्ट्री में यूज़ किए जाने वाले कुछ Common Antibiotics एंड उनके साइड इफ़ेक्ट व उनकी डोज। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।